हेलो एवरीवन, स्वागत है दोस्तों आपका मेरे चैनल पे। मैं प्रशांत कुमार शुक्ला एडवोकेट। साथियों, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे AIBE 18 के जो इम्पोर्टेंट Landmark Judgement है, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड है और सबसे ज़्यादा लोगों की डिमांड थी सर वो हिंदी में चाहिए, तो ये AIBE 18 के जो लेटेस्ट Landmark Judgement है वो उसको आज मैं वीडियो में डिस्कस करेंगे। टोटल 18 Landmark Judgement है। सबसे पहले बात कर लेते हैं केशवानंदा भारती बनाम केरल राज्य के मामले में। तो ये एक इम्पॉर्टेंट जजमेंट था। इस मामले में महत्वपूर्ण यह है कि क्योंकि इसने मौलिक संरचना के जो सिद्धांत की स्थापना की, जिससे स्पष्ट होता है कि संविधान में कुछ विशेषताएं संसद के पहुंच के बाहर है और उन्हें बदला नहीं जा सकता। ये केशवानंदा भारती बनाम केरल राज्य के मामले में जो कि 1973 का एक इंपॉर्टेंट Landmark Judgement था, इसको जरूर आपको पढ़ लेना है। नेक्स्ट है मेनका गांधी बनाम भारत सरकार। थोड़ा मात्राओं पे ध्यान दीजिएगा और बड़ा आ, मुश्किल से ये जजमेंट आपके लिए बनाया गया है, तो इस पर थोड़ा आपको कोशिश रहेगी कि आ, जो भी त्रुटि हो उसके लिए माफ़ करिएगा। और ये वैसे तो मैं इंग्लिश में ऑलरेडी प्रोवाइड किया हूँ, लेकिन ये हिंदी में भी आप लोगों के लिए। इस मामले में धारा 21 के तहत व्यक्तिगत स्वतंत्रता के बारे में अधिक स्पष्टता लाने के लिए काम किया गया है और कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया योग न्यायसंगत और उचित होनी चाहिए, जो कि मेनका गांधी बनाम भारत सरकार के मामले जो कि 1978 का एक इंपॉर्टेंट जजमेंट था। नेक्स्ट है गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य। ये एक इंपॉर्टेंट जजमेंट था जिसमें मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि संसद नहीं कर सकता कि संविधान के भाग थर्ड में उल्लेखित किसी भी मौलिक अधिकारों को कम किया जाए। हालांकि इस निर्णय को बाद में केशवानंदा भारती के मामले में खारिज किया गया था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जजमेंट है जो कि फोन नंबर पे है, मिनर्वा मिल्स बनाम भारत सरकार, जो कि 1980 का एक इंपॉर्टेंट Landmark Judgement था, जिसमें मौलिक संरचना के सिद्धांतों के बारे में महत्वपूर्ण को दोहराया और घोषित किया गया। उसकी संसद संविधान की मौलिक संरचना को बदल नहीं सकती, जो किस case law में कहा गया था, मिनर्वा मिल्स बनाम भारत सरकार के मामले में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो Landmark Judgement है वो है इंदिरा गांधी बनाम राज नारायण। ये 1975 का एक लेटेस्ट Landmark Judgement था। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने आपातकाल की घोषणा और उसके बाद कानूनी युद्धों के लिए न्याय प्रमुख न्याय की सुरक्षा की। यह निर्णय के आ, दिखाया गया कि संविधान की जो सर्वोच्चता आपातकाल के समय भी बनी रहती है। तो इसमें आपातकाल की जो घोषणा संबंधी इंदिरा गांधी बनाम राज नारायण के मामले में बात आई। एस आर बोम्मई बनाम भारत सरकार उन्नीस सौ चौरानवे। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने धारा 356 के तहत राष्ट्रपति नियमन की मार्गदर्शिकाएं बनाई और कहा कि जो कि एस आर बोम्मई बनाम भारत सरकार उन्नीस सौ चौरानवे के मामले में। नेक्स्ट सेवन नंबर पे है बी आर अंबेडकर बनाम भारत सरकार। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने ओबीसी के लिए आरक्षण संबंधी मंडल आयोग की सिफारिशों की स्थिति को स्पष्ट किया, जो कि बी आर अंबेडकर बनाम भारत सरकार को उन्नीस सौ पंचानवे का एक Landmark Judgement था, जो कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत ज़्यादा फेमस था।
विशाखा बनाम राजस्थान राज्य उन्नीस सौ सत्तानवे, इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कार्यस्थल पर सेक्सुअल हैरेसमेंट को रोकने के लिए दिशा निर्देश दिए थे। तो ये विशाखा बनाम राजस्थान राज्य के मामले में उन्नीस सौ सत्तानवे का एक महत्वपूर्ण Landmark judgement था, जिसमें धारा चौदह, उन्नीस और इक्कीस के तहत गरिमा के साथ काम करने का भी अधिकार इसी जजमेंट में बात कही गई है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो जजमेंट है विजय माल्या बनाम भारत सरकार दो हज़ार सोलह का। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने दुराचार के मामले में अदालत के पास शक्तियां देखने के बारे में भी फैसला किया। ये एक इंपॉर्टेंट Landmark judgement था जो विजय माल्या बनाम भारत सरकार दो हज़ार सोलह के मामले में। नेक्स्ट है इंडियन यंग लॉयर्स एसोसिएशन बनाम केरल राज्य दो हज़ार अठारह का एक लेटेस्ट Landmark judgement था। यह फैसला साबरीमाला मंदिर में महिलाओं के प्रवेश को लेकर विवादित मुद्दे पर हुआ। इस, इसने समाप्ति उपासना की स्वतंत्रता के सिद्धांत को भी बढ़ावा दिया। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो Landmark judgement है राजगोपाल बनाम तमिलनाडु राज्य के मामले। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने न्यायिक समीक्षा के सिद्धांतों की महत्वपूर्णता पर जोर दिया और कहा कि अदालतों को प्रशासनिक क्रियाओं की सुनिश्चितता के लिए समीक्षा करने की शक्ति है, जो कि राजगोपाल बनाम तमिलनाडु राज्य के मामले उन्नीस सौ चौवन का एक लेटेस्ट Landmark judgement भी था और जो काफ़ी ज़्यादा आज के समय भी इसकी चर्चा होती है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो जजमेंट है वो अरुणा शानबाग बनाम भारत सरकार दो हज़ार ग्यारह का। इस मामले में इच्छा मृत्यु के मुद्दों को लेकर फैसला हुआ। उसने जीवन समर्थन संबंधी मार्गदर्शिकाएं प्रदान की। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो Landmark judgement है वो श्रेया सिंघल बनाम भारत सरकार दो हज़ार पंद्रह। इस निर्णय ने IT act की धारा छाछठ सिक्सटी सिक्स ए यानी कि छाछठ ए को असंवैधानिक घोषित किया। कौन से? श्रेया सिंघल बनाम भारत सरकार दो हज़ार पंद्रह का। इसमें इंटरनेट पर भय मुक्ति अभय व्यक्ति के आधार अधिकार को भी स्थापित किया गया। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो जजमेंट है लैंडमार्क एमसी मेहता बनाम भारत सरकार। इसमें ओलम, ओलियम गैस लीक का मामला भी कहा जाता है। इस जजमेंट को ओलियम गैस का मामला भी कहा जाता है और एमसी मेहता बनाम भारत सरकार जो कि उन्नीस सौ सत्तानवे का एक महत्वपूर्ण लेटेस्ट Landmark judgement था। नेक्स्ट है बंधुआ मुक्ति मोर्चा बनाम भारत सरकार उन्नीस सौ चौरानवे का, उन्नीस सौ चौरासी, सॉरी, उन्नीस सौ चौरासी का यह Landmark judgement था। इस मामले में न्यायाधीशों ने बंधुआ श्रम के मुद्दों को संबोधित किया। इसे रोकने और समाप्त करने के जो दिशा निर्देश दिए धारा इक्कीस के तहत जीवन का अधिकार को बचाने का महत्वपूर्णता को भी बताया, जो कि बंधुआ मुक्ति मोर्चा बनाम भारत सरकार उन्नीस सौ चौरासी का जजमेंट था। नेक्स्ट है सोलहवां नंबर पे जो विजय माल्या बनाम यूओआई यानी कि दो हज़ार सोलह में इस मामले में न्यायाधीशों ने साबित किया कि सुप्रीम कोर्ट में गलतियों की स्थिति को में भी सम्मान की जवाबदेही होनी चाहिए और जन जीवन के आदर्शों को बनाए रखना चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो Landmark judgement है वो है इंडियन यंग लॉयर्स एसोसिएशन बनाम यूओआई दो हज़ार अठारह। इस फैसले में जीवन को गरिमा से जीने का अधिकार मान्यता प्रदान किया। भारत में पैसिव यानी इच्छा मृत्यु को भी कानूनी बनाया, जो कि इंडियन यंग लॉयर्स एसोसिएशन बनाम यूओई के मामले दो हज़ार अठारह के मामले में रहा।
नेक्स्ट, श्रेया सिंघल बनाम यूएई 2015, इस निर्णय में IT act छाछा एक्ट को असंवैधानिक घोषित किया था। तो ये एक इम्पॉर्टेंट Landmark Judgement है और जो कि हिंदी में है, बहुत लोगों की डिमांड थी, इसलिए मैंने टॉप 18 Landmark Judgement जो कि कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड है, भारतीय संविधान से रिलेटेड है, उसको मैंने शेयर किया। और जिन लोगों को AIBE 18 की Landmark Judgement नहीं मिला है तो दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे हेलो लिखिए, हमारे पेज को सपोर्ट कीजिए। और ये जो जजमेंट है ओनली 49 रुपीज़ में आपको दिया जाएगा। तो इसकी जो पीडीएफ है वो इंग्लिश में है। अब जो, अ, सीटें थी, जो फ्री ऑफ कॉस्ट की जो सीटें थी वो कल तक के लिए थी, लेकिन अब से जो भी जजमेंट आपको दिया जाएगा उसकी जो कॉस्ट है वो ओनली 49 रुपीज़ है। तो दिए गए जो व्हाट्सएप नंबर पे आप इसको ले सकते हैं, परचेज कर सकते हैं, जो Landmark Judgement AIBE 18 का है 49 रुपये में। तो मिलते हैं एक next video next judgement series के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।